Hello Everyone, Welcome to Online Study Point आज है 25 जून और आज की इस वीडियो में हम 25 जून से रेलेटेड करेंट अफैर के सभी इंपोर्टन कोश्चन को कवर करने वाले हैं और आप में जो भी रेलवे के एस्पिरेंट है उनके लिए टेक्स्ट बुक पर RRB NTPC 2021 के अपडेटेड और लेटेस्ट 176 टेस्ट यह आप लोगों को मिलेंगे जिसमें की 26 टोटल टेस्ट फ्री हैं साथ में आप लोगों को RRB NTPC इसका जो CBT2 होना है इसके लिए अपडेटेड 90 टेस्ट जूनियर ट्रांसलेटर के 200 टेस्ट और यह सभी आप लोगों को मिल सकेंगे साथ ही आप फ्री टेस्ट के लिए साइन अप कर सकते हैं पर बेटर एक्सपिरियंस और यूज दा कूपन स्टडी 10 स्टडी 10 का कूपन आप यूज किये और टेक्स्ट बूक पर काफी सारे एक्जाम्स के स्टडी माटेरियल और मॉक टेस्ट यह अवलेबल होते हैं जिसमें आप लोगों को रेलवे, SSC, बैंकिंग, डिफेंस आध स्टडी 10 का कूपन इस्तमाल करके इसे पर्चिस कर सकते हैं, इससे आप लोगों को 30 रुपए एक्स्टर डिस्काउंट मिल सकेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला कोश्चन, हाली में अमेरिका और रशिया के जो राजट पती हैं, इनके बीच सिखर संबेलन ये के शहर में आयजित किया गया, तो ये आयजित किया गया था जेनेवा में, जेनेवा जो कि स्विजर लेंड का एक शहर है, अब ये इतना इंपोर्टन क्यों बन जाता है, तो ये तो आप सभी जानते हैं, कि रशिया और अमेरिका, इन दोनों के बीच का जो टशन है, ये काफी समय से चला आ रहा था, खास तोर पर ये देखा जाए, तो अमेरिका में जब डोनाल टरंप का शाशन था, जब ये अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, तो ये अमेरिका में कुछ भी चीज़े बिगरती थी, खास तोर अमेरिका को जो राजदूत था, रशिया में था, और रशिया को जो राजदूत था, ये था अमेरिका में, इन दोनों ही राजदूतों को अपने अपने देश बुलवा लिया था, लेकिन अब क्या हो रहा है, कि आप जानते ही हैं, अमेरिका में नए प्रेसिडेंट बन ग पुतिन ने बाइडन को कहा कि आप बहुत अच्छे हैं बाइडन ने क्या कहा नहीं नहीं आप बहुत अच्छे हैं फिर ये कहेंगे नहीं ऐसा नहीं आप ही बहुत अच्छे हैं तो बस इस तरह कि इनकी मीटिंग संपन हुई है जो भी बात चीत हुई हो तो दोनों देशों की एक पहल थी जो कि आयजित की गई जेनेवा में जेनेवा जो कि स्वीजर रेंड का एक शहर है स्वीजर रेंड की राजधानी है बर्न ने आप लोगों को बताया थे कि फ्रांस और स्वीजर रेंड के बीच में एक परवत है जिसे आप पेरे नीज परवत के नाम से जानते कुछ समय पहले ही स्वीजर लेंड के दुवारा पब्लिक प्लेसेस पर यानि कि जो सारवजनी किस्थल होते हैं यहां फेस कवर करने पर बैन लगाये गया है अगला कुश्चन है ग्रेट बैरियर रीफ जो की हाली में खबरों में था यह किस देश में इस्थित एक प्रवाल बित्ती यह होते क्या हैं तो कहने का मतलब है कि समुद्र में रहने वाले जो जीव हैं जब वो मर जाते हैं यानि कि मरत जीव के जो अवशेस हैं यह जब एक स्थान पर इकठा होने लगते हैं तो कैल्सियम कार्बोनेट की संरशना बन जाती है इसे ही हम प्रवाल बित्ती में विश्व विराशत घोसित किया गया था और हाली में UNESCO का ये कहना है कि इन रीफ पर bleaching events के कारण इन प्रवालों को काफी नुकसान हुआ है और इस कारण इसे खत्रे की विश्व धरोवर इस्थलों की लिश्ट में डाला जाना चाहिए लोगों को ये बताने के लिए कि इन्हें खत्रा है इसके कारण इसे खत्रे की विश्व धरोवर इस्थलों में डाला जाना चाहिए जिसके कारण ये हाली में चर्चे में आया था आउस्ट्रिलय के दिए हम बात करें साथी मैं आप लोगों को ये भी बताया था कि जब से ब्रिटेन यूरोपी यूनियन से अलग हुआ है कब अलग हुआ था जनवरी 2019 में इसके बात से दी देखा जाए मतलब कि बीते दो सालों में ब्रिटेन ने अभी तक सबसे बड़ा समझोगता किसी भी देश के साथ नहीं किया था इसने अभी हाली में सबसे बड़ा समझोगता किया है और चे साथ ही एथेनौल पॉलिसी पर काफी ध्यान भी दे रही है, मतलब कि एथेनौल पर जोड दे रही है, जैसे कि जो बिहार है ये एथेनौल पॉलिसी लागो करने वाला भारत का पहला राज्य भी बना था, सरकार की क्या निती है कि 2025 तक, हाला कि ये टार्गेट पहले 2030 तक कर रखा ग ये पेट्रोल रहे, तो इसे होगा क्या, तो ये एको फ्रेंडली है, जिसे कि कुछ हद तक, जो वायू प्रदूशन है, इसे भी कम किया जा सकता है, जो काला धुआ निकलता है, जिसके कारण वायू प्रदूशन फैलता है, इसे कुछ हद तक तो बचा जाही सकता है, साथ के बारे में मैंने आप लगों को बताया था कि गन्य का उत्पादन शुगर की मिले यह है क्योंकि सुगरаться इसरी से हुआ बनने वाला तो था गन्ने से ही लेकिन इसी के option के रूप में अब क्या निकल करके सामने आ रहा है कसावा कसावा जो की एक तरह का पौधा है यह कार्बो हाइडरेट का अच्छा सोर्स है इसका वैज्ञानिक नाम है मनी हाट इसको लेंटा और खासियत यह है कि यह कम पानी मे से हो करके जाती है तो करकर रेखा के 10 डिगरी उपर और 10 डिगरी नीचे का शेत्र इन उच्ण कटी बंधी इलाकों में इसका उत्पादन अच्छा होता है और इस कारण यह मानना है कि इस एक option के रूप में देखा जा सकता है नाम है कसावा यह सारी चीजे मैंने आप का मिक्षर यह 20% करने का फैसला किया गया है हाली में दुनिया का पहला अनुवानसिक रूप से संसोधित रबर का पौधा यानि कि जनेटिकली मूडिफाइड रबर इसका पौधा कहां लगाया गया है तो यह भी हाली में लगाया गया है असम में इसे आप ऐसे समझ सकते ह आप लोगों ने BT का पास के बारे में तू सुने ही होगा BT का पास इसमें क्या हुआ था कि इसके भी जीन में परिवर्तन किया गया था और इसके काफी अच्छे रिजल्ट देखने को मिले थे क्योंकि इसके जीन में परिवर्तन करने के बाद इसकी क्वालिटी बढ़ गई और भारत में इसका उत्पादन तेजी से बढ़ा था तो इसका एक positive effect पढ़ा था अब क्या हुआ है कि दुनिया का ये जो पहला genetically modified rubber है इसका भी पौधा लगा दिया गया है असम में और इसके बारे में यदि मैं आप लोगों को बताओं तो ये जो GM variant rubber है ये प्रतिकूल जलवाईयों की परिस्थितियों को जहिलने में भी सक्षम है वही मैंने बताया कि इसके quality और good धर्म बढ़ जाता है इसका trial किया गया और इसके trial खत्म होने के बाद ये बास दिकल करके सामने आई है कि इस पौधे से जब उत्पादन बढ़ेगा उत्पादन बढ़ेगा तो किसानों की आई में भी बढ़ उत्री हो सकती है और इससे ये भी होगा कि कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा rubber का उत्पादन हो सकेगा और ऐसा ही पौधा लगाएगी है असम में असम के दिए हम बात करें राजधानी दिशपुर हाली में यहां के नए मुख्यमंत्री बनाए गए है इनका नाम क्या है हेमंता बिस्वा सर्मा असम सर रिलेटेड और क्या मैं आप लोगों को बताऊं तो देखे हाली में यहां चटवे और सातवे नेशनल पार्क की घुशना की गई है तो इन सातों के नाम को हम डिसकस कर लेते हैं मानस, नामेरी, ओरंग, लाइक हुआ, काजी रंगा यह तो आप लोगों ने पढ़ा था इसके लावा छटवा नेशनल पार्क यह डिकलेर किया गया राय मुना को और सातवा नेशनल पार्क जो की देहिंग पटकाई को घुशित किया गया है भारत का पहला मल्टी मॉडल लोजिस्टिक पार्क इसके आधार शिला असम के जोगी गोपा में ही रखी गई है अगला कोशन है हाली में भारत का पहला राज्य कौन बना है जहां तीनो मगरमश की प्रजातिया पाई गई है तो यह बन गया है ओडिसा ओडिसा ऐसा पहला राज्य बन गया है जहां मगर मच की ये जो तीनों प्रजातियां है ये पाई गई है ओडिसा के दिए हम बात करें तो ओडिसा की राजधानी है भूवनेश्वर भूवनेश्वर में स्थित है कलिंगा स्टेडियम और लिंगराज मंदिर भारत का पहला फायर पार्क ये इसी भूवनेश्वर में स्थापित किया गया है साथ ही ओडिसा गवर्मेंट के दुआरा भारत का सबसे बड़ा हौकी स्टेडियम ये बनाने की घुशना की गई है ओडिसा में ही और ओडिसा में ये कहां बनाया जाएगा राउर केला में कुछ करण के फैक्ट है जो कि आप रिलेट कर सकते हैं देखिए आगामी खेल प्रतियोगिताओं में जो 2021 का इंटरनेशनल येनिकी मेंस होकी वर्ल्ड कप है होना है 2023 में ये इसी ओडिसा में आयजित किया जाएगा भारत का सबसे लंबा नदी बांध ये ओडिसा में ही है हीरा कुंड बांध इसका नाम है महा नदी पर बनाये गया है ओडिसा ये अमृत रैंकिंग में टॉप पर रहा है अगला कुशन है हाली में किस रैंक जिनने अधिक बच्चे पैदा करने के लिए एक लाख रुपए के नगत प्रोसाहन की घोशना की है तो ये कुछ अतरंगी न्यूज है मैं आप लोगों के लिए जब यह पढ़ रही थी तो मैंने इसे दो बार चेक किया कि कहीं मैंने गलत तो नहीं पढ़ लिया लेकिन ये न्यूस सच है ऐसा फैसला भी हाली में मिजोरम के द्वारा किया गया तो मतलब कि बस यही न्यूस सुनना बाकी था कहने का मतलब है कि इतने बच्चे अनात पढ़े हैं दुनिया में जिनके माता पिता नहीं है जिनका कोई सहारा नहीं है उन्हें आप गोदलें उन्हें भी माबाप मिल जाएंगे पर इन्हें तो अलग सही जनसंक्या बढ़ानी है और चाइना के आगे निकल जाना है तो हुआ क्या है कि मिजोरम के जो खेल मंत्री है जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं इनका नाम है रोबर्ट रोमाविया उन्हों ने ये गुशना कि है कि राज्जी में जो भी अधिक बच्चे करेगा उन्हें प्रोसाहन दिया जाएगा और सुनिये राज्जी में जो भी अधिक बच्चे करेंगे इन्हें 1,0,000 रुपई तो मिले गई साथ ही प्रमाड पत्र और एक ट्रॉफी भी मिलेगी अब ये कैसी योजना है कि इन्होंने ऐसी कौन सी अच्विमेंट हासिल कर ली है कि अब इन्हें ट्रॉफी भी दी जानी है एक तरफ तो सरकार कहती है जैसे कि असम कही एक्जामपल ले लो असम ने क्या फैसला किया है कि राज्ज में बांजपन के दर में बांजपन कहने का मतलब है कि ऐसी माता जो कि बच्चे को जन्म नहीं दे सकती है बांजपन के दर में व्रद्धी हुई है और मिजोरम की जो आबादी है इसके बीच विकास दर में कमी आई है जो कि चिंता कविशा बना हुआ है और इदी अरुनाचल प्रदेश में सत्र रहते हैं अरुनाचल प्रदेश के बाद दूसरे स्थान पर है मिजोरम जहांकि यहां का जनसंख्या घनत्व है 52 परसन एक वर्ग किलोमीटर में 52 परसन रहते हैं पूरे भारत के दी पूछा जाए तो आप जानते ही हैं 382 वेक्ति प्रती वर्ग किलोमीटर यहां रहते हैं तो इनका यह कहना है कि कम जनसंख्या होने के कारण मिजोरम डेवलप नहीं हो पा रहा है इसलिए बच्चे पैदा करो और पुरुसकार पाओ यदि हम बात करें मिजोरम की इसकी लोकेशन आप देख सकते हैं मिजोरम की राजधानी तो यह है आईजोल यहां के मुख्यमंत्री यह है जोरम ठंगा राजजे पाल है पी है स्रीधरन पिल्लेई आप यह भी याद रखेंगे कि यह जो आप लोगों को चार राजजे अगला कोश्चन है हली में बीसी से आई ने ओलंपिक में खिलाडियों की तैयारी के लिए कितने रुपए की मदद देने की घुशना की है तो बीसी से आई के दुआरा इस तैयारी के लिए 10 करोड रुपए का अनुदान दिया जाएगा यह सौरव गौंगली जो की बीसी स काई की सेक्रेटरी है बीसी से एक स्थापना 1928 में हुई थी हैटकॉाटर तो यह है मुंबई महराश्टर में हली में भारती पुरिस हौकी टीम के कैप्टन की रूप में किसे नामित किया गया है तो यह नामित किये गया है मनपरीत सिंग जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं तो मनपरीत सिंग यह तो बने ही कैप्टन इसके वॉइस कैप्टन बने है विरेंद्र लाकडा और हर्मन परीत सिंग यह आप करन्ट से रिलेट करेंगे हाला कि यह फरवरी 2020 की न्यूज है ऐसी न्यूज आई थी कि इंटरनेशनल होकी फरडरेशन की दौरा मनपरीत सि की कैप्टन जो की बनाई गई है रानी रामपल यह भी करन्ट से रिलेटेड है इनकी भी न्यूज फरवरी 2020 में आई थी यह वर्ल्ड गेम्स एथिलीट ऑफ द इयर का वाड़ पाने वाली यह दुनिया की पहली होकी खिलाडी भी बनी थी इसलिए इनका नाम भी आप आप देख पा रहे हैं तो अरुनाचल पिदेश की तो ऐसी पहली महिला बनी है लेकिन यह भारत की ऐसी दूसरी महिला बन गई है जिन्हें इंटरनाशनल बॉक्सिंग एसोसियेशन के को समीती का सदसे न्यूक्ति किया गया है यदि हम बात करें इंटरनाशनल में बॉक्सिंग को रेगुलेट करता है इसके स्थापना 1946 में हुई हैट्वाटर लॉजन स्विजर रंड में है अध्यक्षे उमर क्रेम लेव ये कोश्चन मैंने रिविजन के लिए रखा है हाली में सरकार द्वारा भारत के वर्ल्ट ट्रेड और्गानाईजेशन मिशन क निदेशक के रूप में किसे न्युक्ति किया गया है तो ये भी हाली में न्युक्ति किये गये हैं आसीज चांद रोकर जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं यदि हम बात करें डबलू ट्यों की यनि की वर्ल्ट ट्रेड और्कानाईजेशन की इसके स्थापना हुई थी 1995 में हैटकॉाटर जेनेवा स्वीजर लेंड में इस्थित है और प्रेजन टैम में इसके अध्यक्ष कौन है नकोजी अंकोजी डबलू ट्यों की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला और पहली अफ्रिकी हैं ये जो की नाई जिरिया से बिलॉंग करती हैं कल जो मने आप लो कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा आज के लिए इतना ही थाइंक्यू सो मच